नेक्स्ट जो हम बात करने जा रहे हैं वो है how to flip a layer in a Photoshop, यानी आपको अपनी इमेज को फ्लिप करना है। तो फ्लिप किस तरीके से आप करेंगे वो जरा देखते हैं हम। तो फ्लिप करने का यूज क्या है और किस तरीके की हमारी इमेजेस दिखाई देंगी, तो जरा करके देखते हैं इसको भी। देखिए मैं इसको फ्लिप कर रहा हूँ, आपके सामने जो इमेज आ रही है इसको फ्लिप कर रहा हूँ। तो कंट्रोल टी, राइट क्लिक किया और हॉरिजॉन्टली फ्लिप, तो क्लिक, देखिए फेस चेंज हो गया। आप देख सकते हैं मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ, वर्टिकल, देखिए बड़ी आसानी से, ठीक है। यानी इनका फेस इस टाइप से था, अगर मैंने राइट क्लिक किया और फ्लिप किया हॉरिजॉन्टली तो फेस जो लेफ्ट साइड में था वो राइट साइड में हो जाता है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। फिर आपको पता ही है कि ऑल्ट कंट्रोल टी का जब आप यूज करेंगे तो इसको एक डुप्लीकेट बना सकते हैं, डुप्लीकेट ले सकते हैं और इसको यहाँ पर रख लें। आ, इसको साइज थोड़ा सा आपका थोड़ा सा इंक्रीज कर लें, ठीक है, और इसको राइट क्लिक करके फ्लिप कर दें, फ्लिप हॉरिजॉन्टली। तो देखिए ये दोनों इमेज आप इस तरीके से पर्टिकुलर तरीके से लगा सकते हैं। तो ये यूज है आपका फ्लिप का, जो कि बड़ी ही आसानी से आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप फ्लिप करके एक बेहतरीन पोस्टर डिजाइन कर सकते हैं। सिंपल तरीका बताया था मैंने, राइट क्लिक करके आपने फ्लिप करना है। कंट्रोल, सिंपल तरीका, पहले आप मर्ज कर लें, कंट्रोल ई से मर्ज होता है, दोनों हो चुके हैं। अब अगर आप कंट्रोल टी करें और राइट क्लिक करें तो आपके पास डिसॉर्ट, पर्सपेक्टिव्स जैसे ऑप्शन भी हैं जो आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैं रैप को यूज कर रहा हूँ, मैंने रैप को यूज किया, देन ऊपर प्रॉपर्टी बार में कस्टम पे जाके आप यहाँ से कुछ देख लें जो आपको थोड़ा सा अच्छा लगता है। ट्विगल हम आर की ले लेते हैं, तो मैंने आर शेप में कर दिया और देखिए ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो गया बिल्कुल। तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। देन एंटर किया और यहाँ पर आप कंट्रोल टी करके थोड़ा सा इसका स्पेस बढ़ा लें ताकि ये आपके पेज पर पर्टिकुलर तरीके से आ जाए। ये लीजिए, ये आ गया है। और अब इसके बाद आप अपना टेक्स्ट का यूज कर सकते हैं। तो मैंने हॉरिजॉन्टली टेक्स्ट ले लिया और यहाँ पर सिंपल तरीके से मैं लिख देता हूँ। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मुझे कलर ठीक करना पड़ेगा और यहाँ से मैंने रबड़ रेड कलर ले लिया और रेड कलर लेने के बाद मैं सिंपल यहाँ पर लिखता हूँ Computer learning with Rkji. तो इस तरीके से आप टेक्स्ट दे सकते हैं। टेक्स्ट को भी आप चाहें तो थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हैं कंट्रोल टी की हेल्प से। ये थोड़ा सा मैं इसको इंक्रीज कर रहा हूँ, बस ठीक है, परफेक्ट। इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो जरा करके देखिए इन सबको, करिए जरा क्विकली फटाफट।